हेलो, स्वागत है आप सबका Daily Economy News के एक और नए लेक्चर के अंदर। मेरा नाम वसु कटारा है। आज हमारा एजेंडा ऑफ डिस्कशन है 2023 के इकोनॉमिक्स पेपर जो अभी UPSC प्रीलिम्स हुआ है 28 मई को, संडे को, उसमें इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस किस प्रकार के आए, हम उसका डीप एनालिसिस कर रहे हैं और हम देखेंगे कि इस साल जिस प्रकार के क्वेश्चन आए हैं, आने वाले अटेम्प्ट्स 2024, 25, 26 अटेम्प्ट्स के अंदर भी आपको ये सेशन बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, because idea मिल जाएगा कि किस टाइप के, किस फॉर्मेट के, किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं सिविल सर्विस एग्जाम में। चलिए ज़्यादा समय ना शुरू करते लगाते हुए शुरू करते हैं। पहली बात तो हम सेट ए पढ़ रहे हैं, सेट ए देख रहे हैं 2023 प्रीलिम्स का, जिसमें क्वेश्चंस मैं सेट ए के सीक्वेंस के हिसाब से देख रहा हूँ। आप क्वेश्चंस देख सकते हो और अपने अलग-अलग सेट्स के अंदर, चाहे बी हो, चाहे सी हो, चाहे डी हो, उसके अंदर आप डेफिनेटली इसको फाइंड आउट करके अपने सेट के अंदर, अपने क्वेश्चंस के अंदर इस चीज़ को देख सकते हो, रिव्यू कर सकते हो that which question is it. Now the first question today in the class, consider the following statements. अब ये ना इनविट्स के ऊपर क्वेश्चन आ गया। नॉर्मली हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इनविट्स पर कोई तो क्वेश्चन आएगा, किसी टाइप का तो क्वेश्चन आएगा, बट ये क्वेश्चन बहुत अलग है। ये टैक्सेशन की बात करता है, ये इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस की बात करता है। तो टैक्सेबिलिटी पे पहले भी UPSC ने inflation इंडेक्स्ड बॉन्ड्स पर सवाल पूछा है, बट इस तरीके का क्वेश्चन आना ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूनिक, एक बहुत ज़्यादा, अ, अन यूनिक और एबनॉर्मल अकरेंस या अनसर्टन अकरेंस था। स्टेटमेंट कहता है the interest income from the deposits in InvITs, infrastructure investment trust distributed to the investor is exempted from tax, but the dividend is taxable. अब इसका एक्सप्लेनेशन ये है कि इंटरेस्ट इनकम और डिविडेंड अब दोनों टैक्सेबल बना दिए गए हैं। करंट अफेयर्स में ये कवर हुआ है रिसेंटली फाइनेंस बिल 2023 के बाद, थ्रू फाइनेंस बिल 2023 के माध्यम से, फाइनेंस बिल 2023 के माध्यम से, 2023 के माध्यम से हमने टैक्सेबल बना दिया है दोनों को। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाती है क्योंकि टैक्सेबल हो गया है, टैक्सेबिलिटी हो गई है इनकी, ठीक है ना। पहले it use to be exempted, but आज ये दोनों ही टैक्सेबल हैं। पहली बात तो फाइनेंस बिल 2023 के बाद, फाइनेंस एक्ट के बाद। दूसरी बात, InvITs are recognised as borrowers under SARFAESI act. InvITs को सरफाइजी एक्ट 2002, ये कौन सा कानून है? एक्चुअली अगर कोई लोन लेता है, बैंक से लोन ले लिया, तो लोन लेते टाइम उन्हें कुछ सिक्योरिटी रखनी पड़ती है, कुछ गिरवी रखना पड़ता है। और अगर बैंक का लोन नहीं चुका पा रहे हो टाइम पर, तो सरफाइजी एक्ट के तहत आपके जो भी प्रॉपर्टी गिरवी रखी हुई है उसको बेचकर रिकवर करके पैसा ले लिया जाता है बैंकों के द्वारा लोन का अमाउंट भरपाई करने के लिए।
तो इनविट्स को बोरोअर्स रिकॉग्नाइज करते हो आप सरफाइजी एक्ट के तहत, ये बात सही है, बोरोअर्स के तौर पे रिकॉग्नाइज किया जाता है, क्योंकि पहली बात तो इनविट्स क्या है, इनविट्स इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है। एक्चुअली क्या होता है कि एक इंसान का इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में पैसा लगा पाना बड़ा मुश्किल है। आप अगर एक मॉल बनाना चाहते हो, 100 करोड़ 200 करोड़ रुपए चाहिए, कहाँ से लाओगे? पर हम जैसे 2000, 3000, 5000, 10000, 20000 लोग मिलकर इन्वेस्ट कर सकते हैं, पैसा जोड़कर इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वहां पर एक मॉल खड़ा कर सकते हैं और उसे बेचकर या उसकी दुकानों को रेंट पे देकर या लीज पर देकर कुछ ना कुछ पैसा कमा सकते हैं, जो अल्टीमेटली जिन मेंबर्स ने, जिन लोगों ने पैसा लगाया है उनको रिटर्न के तौर पे, डिविडेंड के तौर पे मिल जाएगा। डिविडेंड मतलब प्रॉफिट का एक हिस्सा। तो इनविट्स जो है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, इसमें इन्वेस्टर्स को एक हिस्सा मिलता है। अब ऐसे कोई इनकम पूरी तरह टैक्स फ्री होना तो एक बहुत अननेचुरल चीज़ है। अगर ऐसे इनकम टैक्स फ्री होने लगी तो सारी जनता यहाँ पे इन्वेस्ट करने भागने लगेगी। शुरुआत में कुछ समय टैक्स फ्री किया जा सकता है, बट पूरी तरह टैक्स फ्री होना ये लॉजिक नहीं बना रहा, ये सेंस नहीं बना रहा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, सेकंड स्टेटमेंट सही है। और ऑप्शन देखो, अब ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन कह रहा है कि फर्स्ट गलत सेकंड सही, ये सिर्फ डी कह रहा है, तो इसलिए करेक्ट ऑप्शन हमारा, करेक्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी न्यूज में रहता है। In the post pandemic recent past, Covid के बाद का समय, central banks world wide have carried out interest rate hike. पिछले साल से, पिछले साल 2022 के मार्च के महीने से ही देख लो, दुनिया भर में अलग-अलग सेंट्रल बैंक अपने इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाए जा रहे हैं। इंडिया के सेंट्रल बैंक ने, इंडिया के आरबीआई ने भी रेपो रेट बढ़ा दिया है और इतना महंगा कर दिया है कि अब बैंक लोन भी जो पहले 7% होता था अब 9% पे मिल रहे हैं। यूरोप देख लो, यूएस देख लो, अलग-अलग देश बैंक रेट बढ़ाए जा रहे हैं। इनफैक्ट ये हमने अपनी क्लासेस, Daily Economy News की क्लासेस 8 PM वाली क्लासेस में कवर भी किया है। फेड रेट हाइक के नाम से टॉपिक हमने कवर भी किया हुआ है। फेडरल रिजर्व का जो रेट हाइक हुआ है उस कॉन्टेक्स्ट में हमने इसे कवर भी किया हुआ है। तो फर्स्ट सही हुआ। सेकंड देखो, central bank generally assume that they have the ability to counteract the rising consumer price via monetary policy. बिल्कुल सही। देखो मॉनेटरी पॉलिसी एक ऐसा टूल होता है, मौद्रिक नीति आरबीआई के हाथ में होता है, जिससे वो चाहकर मनी सप्लाई बढ़ा सकता है और चाहकर मनी सप्लाई घटा सकता है। इस टाइम पर मनी सप्लाई को मैनेज करना है, बहुत तेज़ी से कंज्यूमर प्राइसेस, दाम बढ़ते जा रहे हैं, महंगाई बढ़ती जा रही है, चीज़ें महंगी होती जा रही है, तो उस टाइम पे मॉनेटरी पॉलिसी को यूज़ करना आरबीआई का एक अधिकार, एक रादर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिससे बढ़ते हुए महंगाई को कंट्रोल किया जा सकता है। जब इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होते हैं ना इकॉनमी में, तो ज़्यादा इंटरेस्ट रेट के केस में मनी सप्लाई को कम करने के लिए, ताकि लोगों के हाथ में पैसा कम घूमे, आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी चेंज करता है। सिर्फ आरबीआई नहीं, दुनिया भर के बैंक्स, यूएस का फेडरल रिजर्व भी, जहाँ पर लोन लेना और महँगा बना दिया जाता है। लोन लेना महँगा हो गया तो जनता लोन नहीं ले पाएगी, लोन नहीं ले पाएगी तो जो महँगाई बढ़ी हुई है, जो inflation है इकॉनमी के अंदर, वो कंट्रोल में आएगा। क्योंकि inflation को कंट्रोल करना ही किसी भी इकॉनमी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर वो महँगाई को कंट्रोल करना चाहता है देश। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपको देखने मिलेगा that first statement is also correct, second statement is also correct. और जो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जा रहे हैं, क्यों बढ़ाए जा रहे हैं? क्योंकि महँगाई कंट्रोल करनी है मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू, और वो सेंट्रल बैंक करेगा। ये इसको प्रॉपरली एक्सप्लेन कर दे रहा है, इसी वजह से करेक्ट आंसर ए होगा, ठीक है ना। तो ड्यूरिंग पैंडेमिक फेज कई सारे सेंट्रल बैंक जैसे आरबीआई, फेडरल रिजर्व हो गया यूएस का, यूरोप के कई सारे बैंक हो गए, उन्होंने शुरुआत में पैंडेमिक के फेज में जब कोविड चल रहा था तब इंटरेस्ट रेट कम कर दिया था, लोन लेना बहुत आसान कर दिया था, बहुत सस्ता कर दिया था। उसका नेगेटिव इम्पैक्ट ये हुआ कि बहुत ज़्यादा पैसा मनी सप्लाई इकॉनमी में सर्कुलेट होने लगा और बहुत ज़्यादा पैसा लोगों के हाथ में आ गया तो वो चीज़ें ज़्यादा दाम पे खरीद सकते थे, अफोर्ड कर सकते थे। दामों के चीज़, चीज़ों के दाम बढ़ने लगे, रेट बढ़ने लगे, दाम बढ़ने लगे, प्राइसेस बढ़ने लगे। उस वजह से अब इंटरेस्ट रेट को बढ़ाना पड़ा ताकि लोन महँगा हो जाए और लोग कम लोन लें, ताकि महँगाई को कंट्रोल, inflation को हम कंट्रोल कर सकें। तो ये एक रीज़न आपको प्रॉपरली इस क्वेश्चन में देखने मिला। ये हमारे Daily Economy News में और पेड बैचेस में कवर हुआ है, मैंने पढ़ाया है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ ये मैं कहूँगा कि कार्बन मार्केट, कार्बन क्रेडिट के बारे में मैंने पढ़ाया हुआ है, बट कार्बन मार्केट के बारे में एग्जैक्टली डिस्कस नहीं किया, तो मैं ये क्लेम नहीं कर सकता कि मेरे क्लासेस से आया है। Carbon market are likely to be one of the most widespread tool in the fight against climate change. Carbon market में क्या होता है कि एक कंपनी है, कंपनी ए, इसके ऊपर पाबंदी है कि ये 100 यूनिट से ज़्यादा प्रदूषण नहीं कर सकती। दूसरी कंपनी है कंपनी बी, उसके ऊपर पाबंदी है कि वो 80 यूनिट से ज़्यादा प्रदूषण नहीं कर सकती, पोल्यूशन नहीं कर सकती, कार्बन डाइऑक्साइड एमिट नहीं कर सकती। कंपनी बी ने 100 यूनिट्स कार्बन डाई एमिशन कर दिया, कार्बन डाइऑक्साइड, और ए ने सिर्फ 70 यूनिट्स एमिट किया है। मतलब यहाँ पर ए की 30 यूनिट्स की सेविंग रही और बी की 20 यूनिट्स का डेफिसिट रहा। अब बस मुद्दे की बात यही है कि आपको देखने मिलेगा ए और बी दोनों के केस में ए कंपनी ने कम कार्बन एमिशन किया, बी ने ज़्यादा कर दिया। तो एक काम करो ना, ए ने कम किया है, ए को सर्टिफिकेट दे दो, रिवॉर्ड दे दो कि ए ने कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन कम किया है।
और वही सर्टिफिकेट जो वो एक्स्ट्रा थर्टी कर सकता था, थर्टी यूनिट्स कर सकता था, एक तरीके से वो उसका बेनिफिट है, एक तरीके से वो उसका फ़ायदा है, राइट। अब वो कार्बन क्रेडिट्स को या इन कार्बन सर्टिफिकेट्स को चाहे तो सेल कर सकता है, बेच सकता है पैसे के बदले, क्योंकि उन्होंने कम कार्बन डाइऑक्साइड पोल्यूट किया है तो उनको इनाम तो मिलना चाहिए, तो उसे वो बेच सकता है उनको जिन्होंने ज़्यादा एमिशन कर दिया। हो तो मैक्सिमम अभी भी 180 यूनिट्स ही रहा है पोल्यूशन, उससे ज़्यादा नहीं होगा कि किसी ने कम किया और किसी ने ज़्यादा कर दिया। जिसने ज़्यादा कर दिया है वो कॉम्पेंसेट करने के लिए, सेट ऑफ करने के लिए कार्बन मार्केट में जाकर कार्बन क्रेडिट्स खरीद ले रहे हैं, ठीक है ना। और जिन्होंने कम यूनिट्स प्रदूषण किया था उन्होंने वो कार्बन बेच रहे हैं, कार्बन यूनिट्स बेच रहे हैं। तो ये सेल कर रहे हैं और ये इनसे बाय कर रहे हैं। इस तरीके से आपको क्या देखने मिला, इस तरीके से देखने मिला कि इन दोनों के साथ ये दोनों ऑर्गेनाइजेशंस एक दूसरे के साथ ट्रांजैक्शन कर पा रहे हैं। तो अब देखो फर्स्ट क्या कहता है statement, carbon market are likely to be one of the most widespread tool in the fight against climate change. अब ये दुनिया में प्रदूषण कम करने के लिए एक अच्छा तरीका है जहाँ पर कार्बन ट्रेडिंग की जा सकती है, तो इसका इम्पैक्ट पोल्यूशन को कम करने के लिए यूज़ किया जा सकता है कार्बन क्रेडिट्स के थ्रू। कार्बन क्रेडिट क्या है, वो जो ट्रेड हो सकते हैं ऐसे सर्टिफिकेट्स हैं, राइट। एक टन कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू एक सर्टिफिकेट की वैल्यू के बराबर है, बस इतनी बात है, ठीक है ना। और ये आपस में एक दूसरे के साथ एक्सचेंज किए जा सकते हैं, जो कि दुनिया भर के अंदर पोल्यूशन को रोकने में काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो first statement is correct, climate change को, अ, फाइट करने में it's going to be a very strong strong instrument. दूसरा है जी, carbon markets transfer resources from the private sector to the state. Carbon market के थ्रू कि प्राइवेट सेक्टर सरकार को रिसोर्स नहीं है तो दो प्राइवेट कंपनियाँ आपस में ही इंटरेक्ट कर रही थी, तो ये स्टेटमेंट तो सही नहीं होगी ना। आपके सामने एग्जांपल दिया था, voluntary carbon credits direct private financing to climate action projects, के प्राइवेट पैसे का इस्तेमाल कर रहे हो क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए, बायोडाइवर्सिटी मतलब जानवरों को प्रोटेक्ट करने के लिए, पोल्यूशन को रोकने के लिए, पब्लिक हेल्थ सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए और हमारे देश के अंदर बेटर टेक्नोलॉजीज लाने के लिए सस्ती कीमत पर जो क्लाइमेट चेंज को, जो क्लाइमेट, अ, में कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन को रोक सके। तो प्राइवेट से सरकार की तरफ पैसा ट्रांसफर नहीं हो रहा, वो बिल फिर ग्रीन बॉन्ड बोलते अगर आप तो समझ भी आता, क्योंकि ग्रीन बॉन्ड अगर कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन इशू कर रही है, जैसे एक्स वाई जेड नाम की गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इसने उधार लिया ए, बी और सी तीन लोगों से। तो यहाँ पे एक सरकारी ऑर्गेनाइजेशन एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन से पैसा ले रही है ताकि वो उस पैसे का इस्तेमाल करे ग्रीन प्रोजेक्ट्स को बढ़ावा देने के लिए। अब इन प्राइवेट लोगों का फायदा क्या होगा, इनको इंटरेस्ट मिलेगा बाद में जाकर, इसलिए उन्होंने पैसा दिया है। तो ये तो सेंस बनाता, ग्रीन बॉन्ड तो सेंस बनाता। कार्बन मार्केट में प्राइवेट सेक्टर से सरकार की ओर नहीं हो रहा ट्रांसफर रिसोर्सेज का, तो ये गलत हो गया। अगला क्वेश्चन, ये हमारे लेक्चर्स से है, ये क्वेश्चन मैं कह सकता हूँ सिंपल भी है, ये सबके लिए इक्वली होगा। स्टेरलाइजेशन की प्रोसेस का मतलब है जब हमारे देश के अंदर, हमारी इकॉनमी के अंदर फॉरेन एक्सचेंज आता है तो आरबीआई अपनी तिजोरी से फॉरेन एक्सचेंज मैनेज करता है। आरबीआई डॉलर्स को अपनी तिजोरी में रख लेता है या ज़रूरत पड़ने पर आरबीआई डॉलर्स को मार्केट में उतारता है। तो मतलब आरबीआई मार्केट से डॉलर बाय भी करता है और सेल भी करता है। आरबीआई की ऐसे ही ओपन मार्केट ऑपरेशन जहां पर साइमल्टेनियसली बाय और सेल करने की जो हैबिट है वो ओपन मार्केट ऑपरेशंस के तहत आती है। आरबीआई की साइमल्टेनियसली बाय और सेल करने की जो हैबिट है वो ओपन मार्केट ऑपरेशन के तहत आती है, ओएमओ के तहत। और आरबीआई ओपन मार्केट ऑपरेशन की पॉलिसी को फॉलो करते हुए ओपन मार्केट ऑपरेशन में inflow and outflow of money, जो कैपिटल, जो फॉरेन एक्सचेंज आ रहा है बाहर से और इंडिया से बाहर जा रहा है, जब इसे मैनेज करती है, मेंटेन करती है, कोशिश करती है कि एक्सेस मनी सप्लाई ना हो हमारी इकॉनमी में, हमारी इकॉनमी से एक्स्ट्रा मनी सप्लाई जो है वो आरबीआई खींच ले, उस प्रोसेस को स्टेरलाइजेशन कहते हैं, जो कि मॉनेटरी पॉलिसी के कॉन्टेक्स्ट में यूज की जाती है आरबीआई के द्वारा। When RBI is taking away the excess money supply which is created due to foreign exchange coming in into India and going out of India. India में जो फॉरेन एक्सचेंज आ रहा है या जा रहा है, जब एक्सेस मनी सप्लाई होती है, जब आरबीआई ने मार्केट में बहुत ज़्यादा फॉरेन करेंसी देखे हैं और आरबीआई बाय कर ले या आरबीआई सेल कर दे जब फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में नहीं है, तो इस प्रोसेस को स्टेरलाइजेशन कहते हैं। Again and again we are discussing this is from our classes, हमने ये डिस्कस किया हुआ है हमारे फाउंडेशन बैच लेक्चर्स के अंदर। इनफैक्ट आपको मैं सजेस्ट भी करता हूँ, अगर आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, देखो हंड्रेड परसेंट तो क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई कर पाना और ये कह पाना कि हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन हमारे बैचेस से, हमारी क्लासेस से आए, वो पॉसिबल नहीं है। सिक्सटी टू सेवेंटी क्वेश्चंस फिर भी पढ़ाए जा सकते हैं, ऐसे ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो कवर कराए जा सकते हैं। Thirty to forty percent UPSC vague ही रहता है कई बारी। तो आप अभी मॉर्निंग Batch 6 जो कि 31 मई को क्लोजिंग है, एडमिशन बंद हो रहे हैं इस बैच में, इसमें एडमिशन ले सकते हैं। दूसरी बात, इवनिंग Batch 7 जो कि शाम छः बजे बैच बंद हो रहे हैं, मतलब ये 31 मई को एडमिशन इनमें बंद हो जाएगा, शाम छः बजे इनकी क्लास हुआ करेंगी, इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। दोनों में से किसी भी बैच में एडमिशन लेकर आपको UPSC की प्रिपरेशन करने का मौका मिलेगा in the best possible way.
अब twenty seven thousand triple nine का है, आपको ये twenty nine thousand triple nine का मिलता कुछ टाइम पहले, बट ये सिर्फ दो दिन थर्टीएथ मार्च को और थर्टी फर्स्ट मार्च को आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट के फॉर्म में मिल रहा है, तीस और इकतीस को। अगर आप Vasu live admission discount code use करेंगे तो आप ये इकतीस मई तक एडमिशन लेकर एक बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे इसको ले पाएंगे। यहाँ पे लाइव क्लासेस मिलेंगी, मैं खुद इकोनॉमिक्स पढ़ाऊंगा आपको, रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे, बुक्स आपके घर पे StudyIQ की भिजवाई जाएंगी ताकि कोई भी किताब नहीं खरीदनी पड़ेगी। अब तो लक्ष्मीकांत और रमेश सिंह ने भी प्रूव कर दिया कि ये बुक्स सिर्फ बस इन पे ही रिलाय नहीं कर सकते हैं, और भी बुक्स पढ़नी पड़ती है। तो StudyIQ का पूरा कॉम्प्रहेंसिव मटीरियल मिलेगा आपको। आपको prelims test series, mains test series, daily answer writing practice program, mentorship और ये सब मिलेगा। इनफैक्ट अगर आप प्रीलिम्स क्लियर करते हैं 2024 का, आपको प्रीलिम्स क्लियर करना है, mains answer writing, mains guidance, सारे एफर्ट हम आपके लिए करेंगे। आपको दिल्ली एनसीआर के अंदर StudyIQ हेडक्वार्टर के अंदर बुलाकर यहाँ पे तैयारी करवाई जाएगी ताकि आप अपनी प्रिपरेशन ना बेस्ट पॉसिबल वे कर सकें। आप अगर एनसीईआरटीज़ की तैयारी करना चाहते हैं, बस अभी पॉलिटी, साइंस, इकोनॉमी, हिस्ट्री बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर फोर्टीन नाइन्टी नाइन के प्राइस पॉइंट पर आप एडमिशन ले सकते हैं। आप कोई भी बैच में एडमिशन लो, किसी भी बैच में कभी भी एडमिशन लो, Vasu live admission discount code use करके आप एडमिशन ले सकते हैं। Vasu live admission discount code, Vasu live, और कोई नहीं, बस यही एडमिशन डिस्काउंट कोड यूज़ करना है मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए और मेरी गाइडेंस के लिए। चलिए, sorry for the, the information which I passed on. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये भी मेरी पे, पे हमारी जो फाउंडेशन बैच की क्लासेस हैं उसमें पढ़ाया गया था। पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सी मार्केट कैपिटल मार्केट में इंक्लूड होती हैं। तो हमारे देश में जो पूरा इकोनॉमिक सिस्टम है या फाइनेंशियल सिस्टम है उसके अंदर दो टाइप की मार्केट होती हैं। एक होती है मनी मार्केट जो कि शॉर्ट टर्म मार्केट है, ये हम पढ़ाते हैं हमेशा हमारे बैचेस के अंदर कवर कराते हैं। आप डेमो भी देख सकते हैं, यूट्यूब पे इसका डेमो भी पड़ा है। दूसरा होता है कैपिटल मार्केट, पहला मनी मार्केट, दूसरा कैपिटल मार्केट। मनी मार्केट से short term day to day business की, रोजमर्रा के बिजनेस की, व्यापार की जो भी ज़रूरतें हैं उसका खर्चा निकाला जाता है। मतलब एक महीने के लिए पैसा उधार पे ले लिया, तीन महीने के लिए ले लिया, ये डे टू डे बिजनेस को पूरा करने के लिए। कैपिटल मार्केट में लॉन्ग टर्म के लिए, इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए, एक्सपेंशन पर्पस के लिए पैसा लगाया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल एक्सपेंशन के अंदर मैं जब बात कर रहा हूँ तो अगर आपकी कंपनी एक मशीन खरीदना चाहती है, बहुत पैसा चाहिए और दस साल के लिए लोन लेना पड़ेगा, तो कैपिटल मार्केट एक सहारा है जहां पर एक तरफ है शेयर मार्केट और दूसरी तरफ है आपका लोन, जिससे लेते हैं डेट मार्केट कहते हैं, लोन मार्केट, जहाँ से उधार लिया जाता है। शेयर मार्केट में आप अपनी कंपनी का मालिकाना हक बेच रहे हो, ठीक है ना, बदले में आप फ्यूचर प्रॉफिट्स बेच रहे हो अपनी कंपनी का। लोन या डेट मार्केट वो मार्केट होती है जहां पे आप उधार ले रहे हो, वहां पे कोई मालिकाना हक नहीं बेचा जा रहा, सिर्फ उधार लिया जा रहा है। तो बेसिकली जैसे फॉर एग्जांपल शेयर मार्केट एक ऐसी मार्केट है कि मैं बोलूं कि मेरी कंपनी के मैं दस परसेंट शेयर तुम्हें दे दूंगा, तुम अभी मेरे को उसके बदले एक करोड़ रुपए दे दो। एक करोड़ रुपए तुम दोगे, फ्यूचर में जितने भी प्रॉफिट्स मैं कमाऊँगा उसका दस परसेंट हिस्सा आपका होगा, आप उस दस परसेंट के मालिक बन गए, मेरा उससे कोई वास्ता नहीं है। पर यही अगर मैं आपको लोन में देता तो मैं आपसे हर महीने उधार जो दिया है उस पर इंटरेस्ट लेता। तो कॉल मनी मार्केट, ये मनी मार्केट का पार्ट है तो कैपिटल में तो नहीं आ सकता, ठीक है ना। और उसके साथ साथ ट्रेजरी बिल मार्केट, ये भी आपका शॉर्ट टर्म मार्केट का मनी मार्केट का पार्ट है जो आपको यहाँ पे मैंने दिखाया है। तो टू एंड थ्री तो हो नहीं सकते। गवर्नमेंट बॉन्ड मार्केट ये लॉन्ग टर्म है, अभी मैंने दिखाया loan debt capital market long term का पार्ट है। और स्टॉक मार्केट जिसे शेयर मार्केट कहते हैं वो भी लॉन्ग टर्म का पार्ट है। तो ओनली टू पेयर। अब देखो ये हमने पढ़ा है तो ये डूएबल क्वेश्चन था और मैं बता रहा हूँ लिटरली बहुत डूएबल क्वेश्चन था, आप कर सकते थे। करेक्ट आंसर इसका बी होगा। आगे चलें। स्मॉल फार्मर लार्ज फील्ड, यार ये ना है बहुत आसान कॉन्सेप्ट। ये वही बात हो गई कि आप हाथ ज़रूर आया पर ज़ुबान नहीं लगा। मतलब आप इसको जानते हैं, सब लोग जानते हैं कोऑपरेटिव फार्मिंग और फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, जहाँ पे किसान साथ मिलके गुट बना के एक दूसरे के साथ मिलकर ग्रुप बना के गुट बना के खेती करते हैं, किसानी करते हैं। हम इस बात को जानते हैं, हम कोऑपरेटिव के सिद्धांत को जानते हैं, बट हम इस कॉन्सेप्ट से वाकिफ नहीं होंगे small farmer large field. India के बाहर एशियन कंट्रीज के अंदर ये इस्तेमाल होता है मेथड। इंडिया में भी उड़ीसा के अंदर इसको इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है, इसलिए द हिंदू में कवर हो रहा था पिछले तीन चार महीने में एक बारी कवर हुआ है और पिछले छः सात महीने में दो तीन बार कवर हुआ है। Small farmer large field concept है कि छोटे छोटे किसान जिनके पास ज़्यादा ज़मीन नहीं है, एक एक व्यक्ति एक पर्सन के पास तो ज़्यादा ज़मीन नहीं है, पर जब वो आपस में मिलकर खेती करेंगे, जिसे फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन भी कहते हैं, फार्मर्स की कोऑपरेटिव होगी, सहभागिता पे चलाई जाएगी, तो वो आपका स्मॉल फार्मर लार्ज फील्ड है। तो हाथ तो आया पर जुबान नहीं लगा, मतलब इतना आसान सवाल था, सॉल्व हो सकता था, बट क्योंकि नाम इतना टफ है और इतना वेग है और हर बच्चा जानता नहीं है, तो इसको शायद आप सही नहीं मार्क कर पाते। इनफैक्ट मैं सच बोलूँ तो मुझे भी गूगल करना पड़ा एक टाइम पे कि ये एक्चुअली है क्या, क्योंकि हमारी बेसिक बुक्स में कवर नहीं होता है। Many marginal farmers in an area organize themselves into groups and synchronize and harmonize selected agriculture operations. एक जगह पर कुछ किसान आपस में मिलकर ग्रुप बना लेंगे और आपस में खेती किसानी करेंगे, पैसा ही पैसा होगा, पैसा ही पैसा। तो ये बी इसका करेक्ट आंसर है, बाकी सारे सेंस नहीं बना रहे हैं स्टेटमेंट। अगर आपको पता है तो ठीक है, वरना तुक्का मार ही नहीं सकते ऐसे क्वेश्चन में। 25% चांस ही है सही होने का, right. Very difficult to take a guess, but nonetheless correct answer इसका बी है। यही अगर आप फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन लिखा होता तो हम सही कर देते, but small farmers large field नाम का कॉन्सेप्ट ये सुना ही नहीं है लोगों ने, नॉर्मल बेसिक बुक्स में कवर ही नहीं होता है। असल, असलियत तो ये है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, government of India provides MSP for niger seeds. ये हमारे बैचेस में कवर हुआ है, पर मैं पूरा क्वेश्चन क्लेम नहीं कर सकता क्योंकि मैंने अपने इकोनॉमिक्स की क्लासेस में ये नहीं बताया कि नाइजर एक खरीफ क्रॉप है। उड़ीसा में ये रबी क्रॉप होती है, बाकी हिस्सों में खरीफ क्रॉप होती है। अच्छा, खरीफ और रबी का फ़र्क तो पता ही होगा। खरीफ कौन से सीज़न की, गर्मियों की, सर्दियों की कौन सी फसल होती है खरीफ क्रॉप, ठीक है ना। अभी मतलब कौन सी बोई जाएगी, खरीफ या रबी। तो ये ज्योग्राफी में कवर होती हैं चीज़ें। तो second statement although niger seed मैंने बताया बट ये नहीं बताया कि ये खरीफ क्रॉप है। फर्स्ट मैंने बताया कि सरकार के जो 23 एम एस पी अलग अलग चीज़ों पे सरकार जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस देती है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या है? मान लो ये इंसान चावल उगाता है, ये इंसान गेहूँ उगाता है, सरकार ना इन्हें एडवांस में ही बता दे रही है कि अगर तुम्हारी कोई मार्केट में फसल नहीं खरीदेगा तो गवर्नमेंट तुमसे खरीद लेगी, तुम लाके गवर्नमेंट को बेच देना, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चावल खरीद लिया या वीट खरीद लिया किसान से, किसान को एक मिनिमम प्राइस, गारंटीड प्राइस देकर, जो कि किसान को पहले ही बता दिया जाता है, फसल बोने से पहले ही बता दिया जाता है। तो ये आपका फर्स्ट सही है, सेकंड सही है और थर्ड भी सही है। C, all of them are correct. Some tribal people India use niger seed oil for cooking. अब यार ये ऐसे स्टेटमेंट नॉर्मली गलत नहीं होते क्योंकि सम लिखा है, कम से कम एक किसान बेचारा भूला बसरा होगा, वो नाइजर तेल, नाइजर सीड तेल के तेल में खाना बना चुका होगा, तो कम से कम एक तो होगा ही ना। सम का मतलब होता है कि देश में एक व्यक्ति को भी सम बोलोगे, एक करोड़ लोगों को भी सम बोलोगे। सम मतलब कुछ लोग इस पे खाना बनाते हैं, एक तो होगा, कोई तो होगा देश भर में। तो ये गेस्टिमेट किया जा सकता था। सेकंड स्टेटमेंट गेस नहीं किया जा सकता था, ये आपको पता ही होना चाहिए, ठीक है ना। तो फर्स्ट सही है, सेकंड सही है, थर्ड सही है, करेक्ट आंसर सी है, जिसमें फर्स्ट मैं भी क्लास में बताया हूँ, बेसिक बुक्स में भी लिखा है। सेकंड नॉर्मली नहीं बताया जाता इकोनॉमिक्स में, ज्योग्राफी में पढ़ाया जाता ही है सेकंड स्टेटमेंट। और थर्ड पे गेस लगाया जा सकता था, इसमें तुक्का मारा जा सकता था। करेक्ट आंसर सी है, ये बात याद रखिएगा। बाकी इतनी सारी क्रॉप्स पर एमएसपी देती है सरकार, इतनी सारी पल्सेस दालों के ऊपर, ऑयल सीड जिसमें मूंगफली का तेल हो गया, सरसों का तेल हो गया, सोयाबीन का हो गया, सनफ्लावर सूरजमुखी का, तिल का तेल, नाइजर सीड, ये सब बताया हुआ है कि ये ऑयल सीड जो है आपके, ये एमएसपी के रजीम में आते हैं। बट हमने ये नहीं बात करी थी कि खरीफ क्रॉप भी है, तो उतना और डेप्थ में चला गया UPSC. देख रहे हो UPSC कितना गहराई में उतर के पूछता है। तो ये नाइजर सीड वैसे तो खरीफ है, पर उड़ीसा के अंदर ये रबी क्रॉप माना जाता है। और अभी तक मेरे को जवाब नहीं मिला है खरीफ कौन सा है, रबी कौन सा है, कमेंट बॉक्स में बताइए। तब तक मैं अगला क्वेश्चन आपको बताता हूँ।
अच्छा, एसेट मतलब संपत्ति। दो टाइप के एसेट होते हैं, टेंजिबल जिसे छू सकते हो, मैं मेरे पास लैपटॉप जो है, मेरा जो घर है, मेरी जो गाड़ी है, मेरी जो बाइक है, मैं छू सकता हूँ, मेरा वो टेंजिबल एसेट है, जिस संपत्ति को छू सकता हूँ। कुछ ऐसी संपत्ति भी है जो कि मैं छू नहीं सकता पर मेरे दिमाग के थ्रू बनी है। बिल्कुल सर, जिसको मैं छू नहीं सकता, जैसे कोई गाना गाता हूँ मैं, उस पर मैं कॉपीराइट लेता हूँ, कोई किताब लिखता हूँ उस पर मैं कॉपीराइट लेता हूँ, और कोई कॉपी नहीं कर सकता, वो मेरे दिमाग की उपज है। ऐसी चीज़ों को इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहते हैं। या जो ब्रांड की रिकग्निशन होती है, वो मैकडोनल्ड का एम, राइट, दुनिया को देखते ही वो मैकडोनल्ड याद आ जाता है, राइट। चार बूंदों वाला, आगे मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि कौन सा प्रोडक्ट होगा, यहाँ पे चार बूंदों वाला के आगे कौन सा प्रोडक्ट आएगा, उजाला ही आएगा, ये तो आप सब जानते हो, राइट। उसके अलावा दो मिनट नूडल कौन से होते हैं? ईपी नूडल नहीं जी, मैगी नूडल होते हैं, वो उन्होंने ब्रांड बना रखा है, राइट। तो ऐसा एक ब्रांड हमारे मन में क्रिएट किया हुआ है। हम देखते हैं बीएमडब्ल्यू, ऑडी, मर्सिडीज, हम कहते हैं वाह यार क्या गाड़ी है, ब्रांड है वो। तो फर्स्ट, थर्ड ये दोनों सही है। इन्वेंट्री कभी भी टेंज इनटेंजिबल नहीं हो सकता। मेरे जैसे जेठालाल, जेठालाल को सबको पता ही होगा, तारक मेहता का उल्टा चश्मा। तो तारक मेहता का उल्टा चश्मा में जेठालाल के गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स पर जो फ्रिज, टीवी, बहुत कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स पड़े हुए हैं, वो क्या है? वो उसकी इन्वेंटरी है। इन्वेंटरी का मतलब है बेचने के लिए जो सामान रखा हुआ है। तो वो तो छू सकता है जेठालाल, उसे बेचेगा भी, तो ये तो इनटेंजिबल नहीं हो सकता। इनटेंजिबल मतलब जिसको छू नहीं सकते, right. Mailing list of clients, mailing list of clients मतलब मेरे पास मान लीजिए एक लिस्ट आई है जिनको मैं ईमेल करके बोल सकता हूँ कि मेरा प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, वो खरीद लो। तो ये भी इनटेंजिबल है क्योंकि ये एक इन्फॉर्मेशन है, ये कोई संपत्ति नहीं है, ये एक इन्फॉर्मेशन है। तो फर्स्ट इनटेंजिबल है, सही है। सेकंड सेकंड इनटेंजिबल नहीं है। थर्ड इनटेंजिबल है, सही है। और फोर्थ भी इनटेंजिबल है कि मेलिंग लिस्ट को, कागज के टुकड़े को तो छू सकते हो, पर उसमें जो इन्फॉर्मेशन है उसमें उसको आप छू नहीं सकते, वो दिमाग का खेल है। तो यहाँ पर only three are correct, one, three and four are correct, second is not correct. ये है मुद्दे की बात, सेकंड इज नॉट करेक्ट। आगे चलें, ये हमारा हमने कवर किया है क्लासेस के अंदर फाइनेंस कमीशन के टॉपिक के अंदर। देखो आज तक ना इंडिया में फिफ्टीन फाइनेंस कमीशंस बनी है। पंद्रहवीं फाइनेंस कमीशन एन के सिंह जी के मार्गदर्शन में बनी थी दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार छब्बीस के टाइम पीरियड के लिए कि सरकार के टैक्सेस का बंटवारा कैसे हो, सेंटर गवर्नमेंट कितना टैक्स का पैसा रखे, जैसे कि फ़िलहाल तो फिफ्टी नाइन परसेंट है जो सेंटर गवर्नमेंट के पास रखा जाता है टैक्स का पैसा, बाकी पैसा टैक्स का स्टेट्स में बांट दिया जाता है forty one percent. Fifteen finance commission के हिसाब से ऐसा है। अब देखिए ज़रा यहाँ ध्यान समझिएगा, demographic performance, forest and ecology, Governance reform, stable government and tax and fiscal effort. इनमें से कुछ क्राइटेरिया है कि कौन से कौन से स्टेट को कितना पैसा मिलना चाहिए। देखो, एक होता है वर्टिकल डेवोल्यूशन ऑफ फंड्स, कि सेंटर गवर्नमेंट कितना रखेगी और स्टेट गवर्नमेंट कितना रखेगी, ये वर्टिकल डेवोल्यूशन ऑफ फंड कहा जाता है। फिर होता है horizontal devolution of fund. Vertical मतलब ऊपर नीचे, सेंटर का कितना, स्टेट का कितना, और हॉरिजॉन्टल का मतलब है कि राजस्थान का कितना, बिहार का कितना, तमिलनाडु का कितना, स्टेट वाइज मैनर में, एक साथ सीध में, दिल्ली का कितना, जम्मू कश्मीर का कितना, ठीक है ना। हम बात कर रहे हैं हॉरिजॉन्टल टैक्स डेवोल्यूशन की, मतलब टैक्स का पैसा कैसे बटे, राजस्थान को कितना मिले, तमिलनाडु को कितना मिले, हरियाणा को कितना मिले, पंजाब को कितना मिले। समझ रहे हो मेरी बात? तो अब ऐसे केस में इनमें से कौन से मापदंड लिए जाते हैं स्टेट बेसिस पर स्टेट्स को पैसा बांटा जाएगा। एक डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस हो सकता है कि आबादी कंट्रोल में आ रही है कि नहीं आ रही, एक फॉरेस्ट एंड इकोलॉजी हो सकता है, और एक हो सकता है कि कितना टैक्स को इकट्ठा करने में फाइनेंशियल एफर्ट मारे जा रहे हैं गवर्नमेंट्स के द्वारा। तो वन टू एंड फाइव मुझे सही लग रहा है, और एक्चुअली वन टू एंड फाइव सही है, क्योंकि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने फिलहाल क्या किया है, साढ़े बारह परसेंट वेटेज दी है कि आबादी कैसे कंट्रोल कर रहा है कोई स्टेट। जो स्टेट ज़्यादा मेहनत कर रहा है अपने देश में बढ़ती हुई आबादी पॉपुलेशन को इंक्रीज पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए, तो उसको फोर्टी उसको उस चीज़ उस चीज़ का ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट वेटेज दिया जा रहा है। फोर्टी फाइव परसेंट इनकम कितनी है किसी स्टेट की, उस हिसाब से वेटेज है। फिफ्टीन परसेंट की एक एरिया में पॉपुलेशन कितनी है, एक राज्य का स्टेट का साइज़ कितना बड़ा है। ऑब्वियसली जो बड़े साइज़ के स्टेट होंगे उन्हें ज़्यादा पैसा चाहिए होगा, जो छोटे साइज़ के स्टेट्स होंगे उनको उतना ज़्यादा पैसा नहीं चाहिए होगा, राइट। और ऐसे ही टेन परसेंट एरिया जंगल कितने हैं आपके पास, जिन स्टेट्स के पास ज़्यादा जंगल होंगे, ज़्यादा फॉरेस्ट, ज़्यादा जंगली जानवर होंगे, उनको ज़्यादा पैसा चाहिए होगा उनकी देख रेख के लिए। तो ten percent forest and ecology को भी वेटेज दी है कि ज़्यादा पैसा इसलिए दिया गया कि यह जंगल है तो यहाँ पर जंगल और जंगली जानवरों का ख्याल रखा जा रहा है। And two point five percent of tax and fiscal efforts, तो टोटल मिला के हंड्रेड परसेंट होता है। और इस इन प्रिंसिपल्स के हिसाब से वो फिफ्टी नाइन और फोर्टी वन परसेंट की शेयरिंग होती है, जहाँ पे फिफ्टी नाइन परसेंट सेंटर अपने पास रखती है, फोर्टी वन स्टेट्स को बांट देती है। अब वो फोर्टी वन में से राजस्थान के पास कितना जाएगा, तमिलनाडु के पास कितना जाएगा, वो होता है इन क्राइटेरिया के हिसाब से, जिसमें फर्स्ट सही है, सेकंड सही है एंड फिफ्थ सही है, थर्ड और फोर्थ सही नहीं है। ये बात ध्यान रखिएगा। तो करेक्ट आंसर बी होगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
Consider the following infrastructure sectors. ये एक्चुअली तीन चार महीने पहले न्यूज़ में था, U N O P S sustainable investment in infrastructure innovation, कुछ करप्शन के केस लगे थे उनके ऊपर, बट इसको आइडेंटिफाई कर पाना बड़ा मुश्किल है। मैं कहूँगा बच्चे ये सॉल्व नहीं कर पाएंगे क्वेश्चन, ठीक है ना। इस पर कोई क्रेडिट अगर ले रहा है कि हमने पढ़ाया था और वहीं से आया तो वो झूठ ही बोल रहे हैं, क्योंकि ये इतना डेप्थ में कोई नहीं पढ़ता है। ये करंट अफेयर्स में कवर्ड था तो सही, बट किसी को लगा नहीं था कि ये पूछा जाएगा। यहाँ पर only three options are correct. कौन से कौन से करेक्ट हैं? Affordable housing, renewable energy and health infrastructure. तो affordable housing, renewable energy, health infrastructure, health care, ये तीन आपके यूनाइटेड नेशंस के sustainable investment in infrastructure and innovation कि ऐसे प्रोजेक्ट्स में पैसा लगाना है जो कि आने वाली पीढ़ियों के लिए भी अच्छे हो, आने वाली जनरेशन्स के लिए भी अच्छे हो, हमारे बच्चे और उनके बच्चों के लिए भी सही हो, और देश की तरक्की को बढ़ावा दे। अफोर्डेबल हाउसिंग, सस्ते मकान हो गए, सबके पास मकान होंगे, रहने की छत होगी, तो ये तो होगा ही होगा। हेल्थ केयर सबके पास होगी तो होगा ही होगा। रिन्यूएबल एनर्जी सबके पास होगी, आप कोयला जला के बिजली नहीं बना रहे हो, आप रिन्यूएबल, आपको अब, अब सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी से बिजली बना रहे हो, तो ये तो ज़्यादा सस्टेनेबल है। तो वन, थ्री एंड फोर है। मास रैपिड ट्रांसपोर्ट की बात नहीं करी गई क्योंकि उसमें पैसा बहुत लगता है, वो सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट नहीं है, उसमें पैसा बहुत लगता है मास रैपिड ट्रांसपोर्ट में, तो सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट की कैटेगरी में नहीं आती है, ये बात ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सोशल डेवलपमेंट का है, इकोनॉमिक्स एंड सोशल डेवलपमेंट के सेक्शन से जननी सुरक्षा योजना। क्वेश्चन है, it is a safe motherhood intervention scheme of state health department. पहली बात, पहली बात गलत है, ये नेशनल हेल्थ मिशन के तहत आता है, केंद्र सरकार की योजना है, स्टेट गवर्नमेंट के हेल्थ डिपार्टमेंट का इसमें बस नहीं चलता है, तो वन गलत हो गया। सेकंड सही है, जननी सुरक्षा, तो जननी मतलब जो लेडी जो प्रेग्नेंट है, उनके पेट में जो बच्चा है, उन दोनों की सुरक्षा, हेल्थ की टेक केयर करना सरकार की जिम्मेदारी है। जहाँ पे बच्चे पैदा होते ही उनकी डेथ हो जाती थी और उनकी मदर्स की बच्चों को पैदा करते हुए डेथ हो जाती थी, ऐसी डेथ रेट को कम करना है, मैटरनल और नियोनेटल मोर्टेलिटी को कम करना है गरीब प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए। सेकेंड पॉइंट है to promote institutional delivery among poor pregnant women. Institutional delivery का मतलब ये है हॉस्पिटल में डिलीवरी हो, खुलेआम दाइयों के द्वारा ना हो, बैक्टीरिया फैलने का डर होता है, इन्फेक्शन फैलने का डर होता है बच्चे को भी और बच्चे की मदर को भी। तो सेकंड भी सही है, थर्ड भी सही है कि हॉस्पिटल में डिलीवरी कराएंगे, ऐसे खुले में नहीं जहाँ पे इन्फेक्शन फैल सकता है। थर्ड थर्ड सही है, फोर्थ गलत है। The objective includes providing public health facility to sick infants up to the age of one year. एक साल तक की उम्र के बच्चों को तो हम अलग-अलग स्कीम्स में कवर करते हैं, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम में कवर करते हैं, यहाँ पर जननी सुरक्षा योजना सिर्फ एक मदर जो प्रेग्नेंट है उन्हीं की बात कर रही है, तो fourth is not the correct answer. सिर्फ दो स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए only two, one is wrong, four is wrong, only two is correct. ये बात ध्यान रखिएगा, वही बात यहाँ पे बताई भी गई है। आगे, अनीमिया भुक्त भारत, अम-, अनीमिया मुक्त भारत। अनीमिया होता है खून की कमी की वजह से। इंडिया में लगभग आधी फीमेल्स, 50% फीमेल्स को खून की कमी है। It provides prophylactic calcium supplementation for pre school, uh, children and adolescent and pregnant women. Anaemia मुक्त भारत का पहली बात तो पहला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि यहाँ पर खून चढ़ाना है, कैल्शियम तो हड्डियाँ मजबूत करता है ना, कैल्शियम सैंडोज की गोली बाद में खाना, पहले खून की परत को बढ़ावा दो, खून के लेवल को, ब्लड के लेवल को बढ़ावा दो, अनीमिया खत्म करो। तो फर्स्ट गलत हो गया। Second, it runs a campaign for delayed cord clamping at the time of child birth. बिल्कुल, कई बार क्या होता है, बेबी जब पेट में होता है तो मदर को ये कॉम्प्लिकेशन, कॉर्ड क्लैंपिंग जैसा कॉम्प्लिकेशन देखने मिलता है चाइल्ड बर्थ के दौरान स्पेशली। सेकंड सही है। नेक्स्ट है, it provides for periodic deworming to children and adolescents. ठीक है, बिल्कुल, एल्बेंडाजोल की टैबलेट देकर बच्चों के जो पेट में कीड़े हो जाते हैं ना, कहते हैं पेट में कीड़ा हो गया, एल्बेंडाजोल की टैबलेट देनी है बस, एल्बेंडाजोल, ठीक है ना। तो ये डीवर्मिंग वगैरह ये सब इसका ही पार्ट है। नेक्स्ट है, it addresses non nutritional causes of anaemia, कि एक तो खाना पीना सही से नहीं खा रहे हो इस वजह से अनीमिया हो रहा है, दूसरे कुछ और रीजंस भी होते हैं, मलेरिया हो गया, या आपको फ्लोरोसिस हो गया, हीमोग्लोबिनोपैथीज हो गया, अलग-अलग बीमारी हो गई, उस वजह से आपके शरीर में अनीमिया की कमी है, तो उन बीमारियों को भी इलाज को कराने के लिए, ठीक कराने के लिए हेल्प करता है। तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का सी होगा। फर्स्ट गलत है, बाकी सब सही है। All of the rest of the options are correct. इसमें आयरन फॉलिक एसिड टैबलेट दी जाती है, ना कि कैल्शियम की गोलियां। उसका क्या पॉइंट है? आयरन फॉलिक एसिड टैबलेट दी जाती है। एमएसएमई की डेफिनेशन पूछी गई है, एमएसएमई की डेफिनेशन 2006 के हिसाब से ये पूछी गई है, राइट। फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। एमएसएमई में भी मीडियम, मीडियम एंटरप्राइजेस, देखो तीन टाइप की होती है, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस। माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस। अब जो एमएसएमई की डेफिनेशन है वो रिवाइज भी हुई है, पर जो पुरानी डेफिनेशन है 2006 की, उसमें माइक्रो, स्मॉल, मीडियम इन तीनों की डेफिनेशन अलग थी। जब कोई इन्वेस्टमेंट किया जाता है प्लांट या मशीनरी के अंदर and the equipment does not exceed 50 crore rupees, पचास करोड़ रुपए तक का अमाउंट है, राइट, कि मशीन वशीन में पैसा लगा रखा है up to fifty crore, up to fifty crore. यहाँ पे कितना लिखा है? ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव गलत है। Up to fifty crore plant and machine में अगर कोई पैसा लगाता है तो वो मीडियम एंटरप्राइज कहा जाता है, अप टू फिफ्टी करोड़, ठीक है ना, ये बात ध्यान रखिएगा। इन्वेस्टमेंट इन प्लांट और मशीन और इक्विपमेंट अप टू फिफ्टी करोड़, ठीक है ना, फर्स्ट गलत हो गया। All bank loan to MSME qualify under priority sector, all loan, यहाँ पर ये डूबियस स्टेटमेंट हो गया, यहाँ पर बी भी सही हो सकता है और डी भी सही हो सकता है। डूबियस पता है क्यों है? अरे एक तो कोई ऐसा व्यक्ति होगा एमएसएमई जो लोन लेने आया होगा जिसको प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का पार्ट नहीं मानेंगे। सारे लोन्स को क्यों आप प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में रख रहे हो? प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का मतलब है कि अगर सौ रुपये लोन देता है बैंक तो चालीस रुपये ऐसे लोगों को लोन देना होगा जो सबसे ज़्यादा ज़रूरतमंद है, जैसे कि कोई बच्चा जिसको एजुकेशन चाहिए, कोई S C S T category से आने वाला व्यक्ति, दलित समुदाय से आने वाला व्यक्ति, कोई फीमेल, राइट, कोई एक्सपोर्टर है जो इंडिया से बाहर सामान एक्सपोर्ट करके देश के लिए पैसा कमाएगा, देश के लिए फॉरेन एक्सचेंज कमाएगा, कोई solar project, solar renewable projects को बढ़ावा दे रहा है सर पे रूफटॉप सोलर पैनल लगाकर, ऐसी चीज़ें तो हमें और चाहिए ना, तो इनको प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग की कैटेगरी में रखते हैं। जैसे माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज, छोटे बिजनेसेस भी इस कैटेगरी में आते हैं कि उनको ज़्यादा लोन मिले, ज़्यादा तरक्की करें। और गांधी जी जैसे कहते थे कि छोटे बिजनेसेस ही देश की तरक्की के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेंगे, छोटे बिजनेसेस को ग्रो करें। अब लिखा है all bank loans to MSME related to MSME qualify under PSL scheme. कोई तो ऐसी मीडियम एंटरप्राइज होगी जिसने लोन लिया और वो इस कैटेगरी में नहीं आ रहा, एक तो होगा गलती से। तो मैं बी और डी दोनों को ही अभी फ़िलहाल सही मान रहा हूँ, जब तक UPSC अपना ऑफिशियल आंसर की नहीं देता। उसके पीछे की रीजनिंग मैंने बता दी है। अगला question, central bank digital currency, ये बहुत न्यूज़ में चल रहा था। इंडिया ने ई रूपी प्रोजेक्ट भी शुरू किया है, पायलट प्रोजेक्ट भी शुरू किया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के आरबीआई का डिजिटल करेंसी प्रोजेक्ट है। अब एक्चुअली क्या है, इंटरनेशनल लेवल पर एक सोसाइटी है for world wide telecommunication, SWIFT नाम है उसका, जिसमें एक्चुअली क्या है, एक बैंक दूसरे बैंक को, इंडिया का एक बैंक यूएस के एक बैंक को अगर इंफॉर्मेशन भेजना चाहता है तो स्विफ्ट ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके सेफली और हिडन तरीके से सीक्रेटिवली भेज सकता है, कोई उसे कॉपी नहीं करेगा, कोई उसे सुन नहीं सकता। तो स्विफ्ट सिस्टम का यूज़ करके हम अगर central bank digital currencies global level पे लाते हैं, जहाँ पे प्रयास चल रहा है, दुनिया के सौ से ज़्यादा एक सौ दस के करीब देश चाहते हैं, जैसे बिटकॉइन विटकॉइन बड़ा फेमस चल रहा है ना आजकल, बिटकॉइन बड़ा चलता रहता है न्यूज़ में, बिटकॉइन में इन्वेस्ट करोगे तो रिस्क रहता है बिकॉज वहाँ पे कोई गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं है। जब 110 देशों की सरकार मिलकर ऐसी डिजिटल करेंसी को बढ़ावा देंगी कि मैं इंडिया में बैठकर दुबई के अंदर पैसा ट्रांसफ़र कर सकता हूँ या वहाँ से पैसा मंगवा सकता हूँ इमीडिएटली, इंस्टेंटेनियसली, जहाँ पर किसी एक देश का कोई बैंक या किसी देश की सेंट्रल बैंक की निगरानी में नहीं हो, आप सारे देश मिलकर एक डिजिटल करेंसी चला रहे हो। तो बिल्कुल डिजिटल करेंसी का इस्तेमाल करके डॉलर में ही पेमेंट हो पाएगी और स्विफ्ट सिस्टम का भी पार्ट बन सकता है, पॉसिबल है। दूसरा है, a digital currency can be distributed with a condition programmed into it such as a time frame for spending it, कि तीन महीने तक ही आप इस्तेमाल कर सकते हो या स्पेशल पर्पस के लिए इस्तेमाल कर सकते हो और किसी पर्पस के लिए नहीं। जैसे सरकार ने पैसा दिया बच्चों को बारहवीं कक्षा के लिए कोचिंग लेने का, स्कॉलरशिप दी कि ये लो डिजिटल वॉलेट, ये लो वाउचर और जाके कोर्स खरीद लो। कि जैसे पच्चीस हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप दी कि जाके किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का कोर्स खरीद लो। तो कंडीशन तो फिक्स की जा सकती है डिजिटल करेंसी में इस तरीके से, और टाइम फ्रेम भी फिक्स किया जा सकता है। बेस्ट एग्जांपल है चाइना का युआन का, जो वहाँ की सरकार एक पायलट प्रोजेक्ट चला रही है उसके अंतर्गत इन्वॉल्व होने वाला मॉडल, जहाँ पर चाइना के अंदर युआन का इस्तेमाल करके, वो भी लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए। तो आपने डिजिटल करेंसी में मतलब युआन जो नोट हैं, जो कागज़ के नोट है, जैसे हमारे देश में गांधी जी के नोट हैं, अब उसे आप डिजिटली यूज़ करोगे। जैसे यूपीआई वगैरह से पेमेंट करते हो, उसमें भी तो डिजिटल ट्रांजैक्शंस करते हो ना, सेम यहाँ पर भी आपको डिजिटल ट्रांजैक्शंस होते हुए देखने मिलेंगी। तो युआन का इस्तेमाल करके, चाइना की इस करेंसी का इस्तेमाल करके पेमेंट करोगे, वहाँ पर एक टाइम लिमिट हो सकती है कुछ कुछ केसेस में, कुछ पर्पस के लिए, कि ये पैसा सिर्फ इतने टाइम के लिए यूज़ किया जा सकता है। तो ये चाइना बिल्ड कर रहा है, तो ये एग्जाम्पल है कि चाइना बिल्ड कर रहा है, तो सेकंड स्टेटमेंट तो सही नहीं हो सकता है। सेकंड स्टेटमेंट सही नहीं हो सकता अगर यहाँ पे लिखा होता not usable but it can be use, इसको बाद में खर्च सकते हो, स्पेंड कर सकते हो। तो वन भी सही है एंड टू भी सही है। मैं अगर नॉट लिखा होता तो गलत होता, जो कि लिखा ही नहीं है, ठीक है ना। तो first is also correct and second is also correct. Correct answer has to be C. इस क्वेश्चन का मेरे हिसाब से सी होना चाहिए। China is exploring expiration dates with its upcoming digital yuan और DCEP, which means that currency will expire if not used in certain time frame. Time पे इस्तेमाल कर लो वरना करेंसी इनवैलिड हो जाएगी, वरना ये करेंसी एक्सपायर कर जाएगी, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए ये क्वेश्चन देखिए बीटा। अब एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर जब मैं कॉलेज में पढ़ाता था तब मैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एंड मार्केट्स में ज़रूर पढ़ाता था, बट UPSC के लिए मैं टॉपिक नहीं पढ़ाता हूँ, जबकि इन्होंने क्वेश्चन फाइनेंस से पूछ लिया। तो ये एक बहुत बड़ा हिट एंड मिस था, क्योंकि बहुत आसान सवाल है। बीटा का मतलब होता है कि किसी मार्केट के अंदर रिस्क कितना है, जब आप उसे न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करते हो तो रिस्क कितना है कहीं पे पैसा लगाने का। दो मार्केट्स में कंपेयर किया जाता है, जिसमें कम रिस्क होगा उसमें पैसा लगाओगे। So a numerical value that measures the fluctuation of a stock to changes in overall stock market, कि आपके स्टॉक में प्राइसेस में कितना बदलाव हुआ है पूरे स्टॉक मार्केट के प्राइसेस के मुकाबले, तो वो आपका बीटा कैटेगरी में देखने मिलता है। बीटा की कैटे-, बीटा के नाम से, बीटा की संज्ञा से आपको देखने मिलता है, राइट। बीटा के तौर पे आपको देखने मिलता है। Please remember that, okay, please इस बात को याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन में सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन में करेक्ट आंसर डी है। Numerical value that measures the fluctuation of a stock to changes in overall stock market. Correct answer is D. Beta is a numerical value that measure the fluctuation of a stock to change in the overall stock market. ये देखता है कि रिस्क कितना है और मार्केट में कितना चेंज हो रहा है एक स्टॉक के प्राइसेस में दूसरे स-, पूरे स्टॉक मार्केट के शेयर प्राइस के मुकाबले। मतलब अडानी ग्रुप कंपनी का शेयर पूरे शेयर मार्केट के कंपैरिजन में कितना चेंज हो रहा है, कितनी वॉलेटिलिटी है। नेक्स्ट है आपका self help group, S H G. Self help group programme was originally initiated by S B I, ना जी ना, एस बी आई नहीं, नाबार्ड इसे लाया था, national bank for agriculture and rural development. जहाँ पर एक गांव है, कई सारे किसान हैं, साथ मिलकर एक सेल्फ हेल्प ग्रुप बना सकते हैं। उस सेल्फ हेल्प ग्रुप के तहत वो किसान क्या करेंगे, एक दूसरे की मदद करने के लिए रिसोर्स शेयरिंग करेंगे। कोई खेती कर रहे हैं तो कोई खुड़ाई खुडाल ले आया जो खु-, कुल्हाड़ी होती है, ये खु-, कोई खुरपी ले आया, कोई बीज ले आया, कोई अपने खेत से पानी दे रहा है, तो सब लोग मिलकर खेती कर रहे हैं। खेती ही नहीं और भी चीज़ों में यूज़ हो सकता है, ठीक है ना। मान लो ये सब मिलकर एक छोटी सी फैक्ट्री लगाना चाहते हैं, तो नाबार्ड इन्हें माइक्रो क्रेडिट मतलब छोटा लोन प्रोवाइड करता है, ये बात सही है। In a self help group all members of the group take responsibility for a loan that are individual that an individual member takes. Actually क्या है, एक बंदे को लोन दोगे तो रिस्की है, भाग गया तो, पर दस पंद्रह लोगों के ग्रुप को लोन दोगे तो वो आपस में ख्याल रखें कि वो बंदा भागा तो बाकियों को उसका बोझ उठाना पड़ेगा, तो पकड़ के रखते हैं कि वो इंसान कहीं भागे नहीं। नेक्स्ट पॉइंट है RRB, regional rural banks and schedule commercial banks, they support self help groups. RRB और शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स ये है, ये सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को सपोर्ट करते हैं। सपोर्ट का मतलब है कि रीजनल रूरल बैंक्स या शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स हमारे देश में इन प्रोग्राम्स को बढ़ावा देते हैं। अच्छा, उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में एक प्रथम बैंक के नाम से है, बड़ा फेमस आरआरबी है। ऐसे ही आपके भी शहरों के अंदर रीजनल रूरल बैंक होंगे, वो रीजनल रूरल बैंक ऐसे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को लोन देते हैं। रिसेंट एग्जांपल अभी अखबार में आया भी था, उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर का, जहाँ पर उन्होंने रीजनल रूरल बैंक से लोन लेकर महिलाओं ने एक छोटा विमेन स्टार्टअप शुरू किया, एक छोटा सेल्फ हेल्प ग्रुप शुरू किया, ताकि लोन लेकर आपस में उस पैसे से छोटा व्यापार शुरू किया जा सके, और बहुत अच्छा चल रहा है। तो इस क्वेश्चन में फर्स्ट तो गलत हो गया, नाबार्ड होगा क्योंकि एस बी आई नहीं होगा। सेकंड सही है और थर्ड सही है, ठीक है ना। फर्स्ट इज इनकरेक्ट। ये नाबार्ड ने self help group bank linkage programme की बैंक से जोड़ने के लिए जनता को और ऐसे लोगों को जो गरीब हैं जिन तक अब तक बैंकिंग सर्विसेज भी नहीं पहुंच पाई है, उनके लिए आज से तीस साल पहले, थर्टी ईयर्स पहले शुरू किया था self help group bank linkage programme, ठीक है ना। दस से बारह लोग मिलकर एक लोन ले सकते हैं आपस में। जब दस बारह लोग मिलकर लोन ले रहे हैं तो रिस्क भी शेयर हो जाता है, तो बैंक भी नहीं हिचकता कि किसी एक बंदे को लोन लेने में हिचक सकता है, यहाँ पे दस बारह लोग हैं, गाँव के लोग हैं, ठीक है ना। तो ये भी सही है। और रीजनल रूरल बैंक और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को मदद की जाती है regional rural banks and scheduled commercial banks के द्वारा। अगला question, India's public health care system largely focuses on curative care. बिल्कुल सही बात है। हमारे देश में आज भी प्र-, प्रचलन मेडिकल साइंसेस का तभी शुरू होता है जब हम बीमार पड़ते हैं। हमें आयुष पद्धति का इस्तेमाल करके बीमारियों से बचना चाहिए। आयुर्वेद, योग, यूनानी, Siddha, homeopathy, fruits and vegetable खाने चाहिए, पर हम ज़्यादा पैसा क्यूरेटिव केयर के लिए खर्च रहे हैं, अपना इलाज करवाने के लिए खर्च रहे हैं हॉस्पिटल में। अब जैसे एग्जांपल देता हूँ, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है, पचास करोड़ लोगों को भारत सरकार पाँच लाख रुपए देना चाहती है साल का अपना इलाज कराने के लिए, हर फैमिली को, हर परिवारों को, टेन करोड़ फैमिलीज को और पचास करोड़ लोगों को, हर परिवार में पाँच लोग अगर आप मान लेते हैं तो पाँच लाख रुपए दे रही है सरकार। अरे इलाज कराने का दे रही है, क्यूरेटिव केयर का, क्योर का। एक कहावत है, prevention is better than cure, कि बीमार पड़ना ही क्यों है, अच्छा पिए, खाओ पियो, बीमार मत पड़ो, प्रिवेंट करो, prevention is better than cure.
तो प्रिवेंशन पे हम कम पैसा खर्चते हैं, क्योर पे ज़्यादा खर्चते हैं। दूसरी बात, India's decentralised approach to health care delivery is where we are, where the states are organising health services. देखो हेल्थ जो है वो स्टेट लिस्ट के पास है। स्टेट लिस्ट के पास है का मतलब है कि हमारे देश के अंदर राज्य स्तर पे यूपी के अंदर पूरे यूपी की हेल्थ सर्विसेज आती हैं, बिहार के अंदर पूरे बिहार की हेल्थ सर्विसेज आती हैं, झारखंड के अंदर पूरे झारखंड की हेल्थ सर्विसेज आती हैं। मतलब स्टेट लिस्ट का पार्ट है, मतलब स्टेट्स के हाथ में है, और क्योंकि स्टेट्स के हाथ में है तो इसीलिए स्टेट लिस्ट का पार्ट माना जाता है। फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, सेकंड सही है, पर आपस में ना कोई रिश्ता नहीं है, कोई संबंध नहीं है। ये अलग बात कह रहा है और ये अलग बात कह रहा है, तो फर्स्ट तो नहीं हो सकता। दूसरा सही है कि स्टेटमेंट वन भी सही है, टू भी सही है, बट वो स्टेटमेंट वन उसे एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है क्योंकि रिश्ता नहीं है दोनों कथन के बीच में। इंडिविजुअली व्यक्तिगत तौर पे दोनों स्टेटमेंट सही है, तो करेक्ट आंसर बी होगा। Both of them are correct, ठीक है ना, बट वही है ना कि आपस में वो रिलेशनशिप नहीं क्रिएट हो पा रहा। तो ये क्वेश्चन आपके इकोनॉमिक्स के एरिया से थे, मुश्किल थे काफ़ी। कुछ चीज़ें आपकी हमारी जो फाउंडेशन बैच की क्लासेस हैं उसमें कवर हुई हैं, कुछ चीज़ें करंट अफेयर्स में कवर हुई हैं। मेरी अब आप सबसे ये अश्योरेंस रहेगी कि डेली एट पी एम जो हम daily economic news का सेशन करते हैं वो हम एक जून से रेगुलरली चलाएंगे। रेगुलरली आप जुड़िएगा और अगले एक साल तक, ताकि आने वाले प्रीलिम्स में 80 टू 90% क्वेश्चंस हमारे बैचेस इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन हमारी मेरी क्लासेस से और Daily Economy News से आएंगे। Batch 6 में एडमिशन लीजिए जल्दी से जल्दी, क्योंकि बैच क्लोज हो रहा है 31 मई को। Live classes, recorded lectures, books, test series सब मिलेगा। बहुत अफोर्डेबल प्राइस 27,999 का, इस पर आप जुड़ के आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। मॉर्निंग बैच भी अवेलेबल है, इवनिंग बैच भी अवेलेबल है, एनसीईआरटी बैचेस भी अवेलेबल है, जहाँ पे polity, history, science and economics आप कवर कर सकते हैं हमारे साथ, हमारी टीम के द्वारा। शुक्रिया इस सेशन को देखने के लिए, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।